एक बार एक छोटा लड़का था जिसका नाम राहुल था। वह बहुत ही समझदार और दयालु था। उसके पिता एक डॉक्टर थे जो बहुत व्यस्त रहते थे। राहुल अक्सर अपने पिता के साथ अस्पताल जाता था और वहां के मरीजों को देखता था। एक दिन राहुल ने देखा कि एक छोटी बच्ची बहुत बीमार थी। उसके माता पिता बहुत दुखी थे। राहुल ने बच्ची को देखा और उसके दिल में दया पैदा हुई। उसने बच्ची के माता पिता से बात की और उन्हें बताया कि वह उनके साथ रहना चाहता है। राहुल ने बच्ची का ख्याल रखा, उसके साथ खेला और उसे हंसाया। बच्ची की हालत धीरे धीरे ठीक होने लगी। उसके माता पिता बहुत खुश थे और राहुल को बहुत धन्यवाद दिया। राहुल ने सीखा कि दयालु होना कितना महत्वपूर्ण है। उसने देखा कि एक छोटा सा कार्य भी किसी के जीवन में बड़ा बदलाव ला सकता है। उसके दिल में दया का बीज उगाया और वह हमेशा दूसरों की मदद करने के लिए तैयार रहा।